हाई गाईज आज मैं आचुकी हूँ एक नया ड्राक्सर के रियूंवल मांस के साथ जो कि है पूरी होमेड अभी मैं इसकी पूरी की पूरी प्रोसेसिंग में आपको दिखाने वाली हूँ अभी पहले क्या करना है एक बोल में आपको एक चमच कॉफी लेना है ओविसली रॉ अब इसको बहुत ही अच्छी तरक से मिक्स करना है ऐसे मिक्स करना है जाकि बहुत ही स्मूध पेस्ट बन जाए यह पेस्ट रेडी हो चुका है लेकिन पूरी अभी तक रेडी नहीं है कुछ और में इंगेडियन इस पे एड्ट करने वाली हूँ अब देख सकते हैं यहां कब रिमूब हो गए और आपको मतलब इतनी बड़े प्रॉब्लेम से चुटकारा मिल गया आपको तो अभी मैं दिखा सकती हूँ आप लोगों को यह कौफी हल्दी और अलोवेरा जेल यह तीनों ही बहुत ही फायदेमंद है किसी भी डार्क सरकल्स या फिर किसी भी ब्लैक सपॉर्ट से या फिर किसी भी चीज को ब्राइट बनाने में हेल्प करती है और साथ एक और चीज बहुत ही फायदेमन्द होती है वो है राइस वाटर अभी आप लोग कोई रोर राइस वाटर भी उसका सकते है अम मेरा मतलब किसी राइस को भीगो कि उसकी पानी या मेरे तो मैंने डाइगली उसी उसकर दिया तो मुझे उसकी जमिला नहीं हुआ अगर आप लोग चाहते हैं और भी अच्छा रिजल्ट इंस्टेंड मिले तो आप लोग राइस को भीगो के उसका वाटर एड़ कर सकते हैं वह बहुत ही ज्यादा फायदबंद होगा यह भी है लेक करने वाली हो यह एक एशिंशियल ओयल है आप विटामिन E का जो कैप्सूल मिलते हैं उसको भी आप कट करके उसका अंदर का जो लिक्विड है वो भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं इसके भी बहुत ही सारी फायदे है देखिए मैंने ऐसे इसको मिक्स्ट कर लिया दो तीन या फिर चार ही ड्रॉप आपको इस पर लेना पड़ेगा क्योंकि आपकी आखों की मतलब एरिया की सबसे बनाना पड़ेगा तो भी मैंने थोड़ा ज्यादा ही बना लिया आप बहुत ही कम लगेंगे क्योंकि आपके आखों के एरिया बहुत ही कम होते है इसलिए उसके ल मैं अपने DIY की लाइफ डिमोस्ट्रेशन के लिए तो आप लोग गौर से देखिएगा बहुत ही ज़्याद डिफरेंस आप लोगों को लाइफ देखने को मिलेगी तो अभी मैं एक उंगली की मदद से अपने डार्क सपर्स या फिर अपने आखों की चाड़ो और यह जो मैंन से आपको स्प्रेट करके अपलाई करना है अभी जब आप अपलाई करेंगे मुझे तो बहुत ही ज़्यादा कॉलिंग एफेक्ट मैं सोसरे आप जब करेंगे तो आपको भी मिलेगा हंडेट परसंट अगर आपको नहीं मिला तो आप मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएग तो मैं हम पर्शन शूर हो अगर मुझे एक वोली एक मिल रही है तो आपको में मिलेगी क्योंकि में बहुत ही ज्यादा संसिटर्व है तो मैं वही डियाइवाइवाइए यूज़ करती हूँ जो कि पूरी संसिटर्व स्कीन वालों के लिए कोई हर्मफुल एक्ट्स ना कर करें के टाक मिलें इसका बसको diary करने वाली हूं वोशाब लोग देख सकते हैं वर्श करने के पात के रिजल्स वाह बढ़ने के लिए ठीन बालों को त्रहा टायब लेह हूं अभी वहश करने के पात अपको या रिजल्स बढूर है जो एक को चुका देंगे तो आप है जस्ट वे तैंदना अभी आप लोग देश सकते हैं बहुत ही अच्छा रिजल्टाइब लिए अपलाई करना है और लास्ट में आपको यह अपलाई करना जरूर है वो है वायोटिकम यह नाइस का आई जल्ट बहुत बहुत है इसकी जो रिजल्ट से पहुत ही इसलिए मैं अपने लिए इस ने आपको दिखाना बहुत ही जाए जयुँद्धा अब लोग नगाविए मेरी स्कीन निष्कीन पीज़ाए तो डिल्ट कर लेए तो दो यह कोई भी केमिकल या फिर कुछ भी प्रोड़क्त असाने से सूथ नहीं करता है तो मैं सारी वह बातों को इंध्यान में रखते हैं अपने सारी डियाएवे आप लोग शेयर करती हूं और मुझे इसकी बहुत सारी डिमंड आए थी डाक सलंकरажу नहीं करके दकए बहुत ही पहले से मैं यूज करी थी लेकिन में में फूरी रस ब्ली में भी दूर हुचे थी लेकिन फिर्से मुझे हलका देखा इस विह मैंने सोच आप लोगो की शेयर कर लोगी और ये तीन दिन की टाइम पे मेरा ये जो एफेक्ट है वो आप लोग तीख सकते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्टा है आप आपको भी बहुत ही ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेंगे तो आप लोग ऐसे इसको अप्लाइ करके सो जाएगा अभी के लिए बाई बाई मिलते हैं नेक्स वीडियो पे